तो दोस्तों, अगर आप bank of india का debitcard यूज़ करते हैं और debitcard के लिमिटेशन को यहाँ पे बढ़ाना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में आपको क्लियर करने वाला हूँ। यहाँ पे debitcard के थ्रू आप चार लिमिटेशन को बढ़ा सकते हैं। अपने ATM में कितना ट्रांजैक्शन कर सकते हैं उसका पर डे एक लिमिट यहाँ पे सेट कर सकते हैं। यहाँ पे POS का यहाँ पे लिमिटेशन सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आप ई कॉमर्स का लिमिटेशन सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट लेस का यहाँ पे लिमिटेशन सेट कर सकते हैं। ये टोटल लिमिटेशन आप कैसे सेट कर सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में पूरा क्लियर करूंगा। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, अंत तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा।
तो यहाँ पे bank of india का जो यूपीआई है उसको आपको प्ले स्टोर से इंस्टॉल करके यहाँ पे ओपन कर लेना है और लॉगिन का प्रोसेस को कंप्लीट करना है। लॉगिन के लिए आप यहाँ पे मोबाइल नंबर, यूज़र आईडी या कस्टमर आईडी का यूज़ कर सकते हैं। तो इससे रिलेटेड वीडियो बनाया हुआ आप जाके देख सकते हैं। मैंने यहाँ पे लॉगिन के प्रोसेस को पूरा कंप्लीट कर लिया है और इस प्रकार का आपको इंटरफेस मिल जाएगा। debitcard के लिमिट को सेट करने के लिए यहाँ पे कार्ड सर्विस वाला जो ऑप्शन मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने में दो ऑप्शन मिलेंगे, एक मिलेंगे debitcard सर्विस और दूसरा मिलेगा क्रेडिट कार्ड सर्विस। तो आपको क्या करना है, debitcard सर्विस पे क्लिक कर देना है। debitcard सर्विस पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर डालना है। तो अकाउंट नंबर डालने के लिए आप सिंपली इस पर क्लिक कीजिएगा तो ऑटोमेटिक ये अकाउंट नंबर दिख जाएगा, उसको सिलेक्ट कर लेना है, ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद debitcard का यहाँ पे नीचे में डिटेल दिख जाएगा। ये debitcard का डिटेल आप जो देख रहे हैं, इस debitcard के डिटेल के पास आपको यहाँ पे टैप कर देना है। टैप करने के बाद आपका debitcard का पूरा डिटेल यहाँ पे मिल जाएगा। साथ में अगर आप यहाँ पे debitcard को ब्लॉक करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। उसके लिए आप यहाँ पे पिन नंबर जनरेट कर सकते हैं, पिन नंबर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज लिमिट वाला, इस मैनेज लिमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे मैनेज लिमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। यहाँ पे domestic ATM per day limit आपको मिलेगा, domestic POS per day limit मिलेगा, डोमेस्टिक ई कॉमर्स का पर डे लिमिट मिल जाएगा और डोमेस्टिक कॉन्टैक्ट लेस का पर डे लिमिट मिलेगा। साथ में आपको इंटरनेशनल वाला भी मिल जाएगा। तो आप अपने हिसाब से इसको सेलेक्ट कर ले कि कितना आपको यहाँ पे लिमिट डालना है। ATM का लिमिट आपको कितना डालना है वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। ई कॉमर्स साइट का आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं कि कितना आपको यहाँ पे डालना है। आप कितने लिमिट तक कोई भी ई कॉमर्स साइट में यहाँ पे आप परचेस कर सकते हैं वो टोटल सेट कर ले। और इंटरनेशनल वाला भी आप उसी हिसाब से अपना सेट कर ले। अगर आप यहाँ पे इंटरनेशनल यूज़ नहीं करते थे तो सभी को आप यहाँ पे जीरो कर दें। तो इंटरनेशनल वाला अगर आपको रखना है तो रख सकते हैं, नहीं तो उसको आप डायरेक्ट यहाँ पे जीरो कर दें। और जीरो करने के बाद नीचे में सबमिट वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इस सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ट्रांजैक्शन पिन के बारे में पूछा जाएगा। तो दोस्तों इससे रिलेटेड मैंने वीडियो बनाया हुआ है, अगर उस वीडियो को आपने नहीं देखा है कि कैसे आप यहाँ पे यूपीआई सेट कर सकते हैं तो इस वीडियो को जाके देख लें। मैंने यहाँ पे ट्रांजैक्शन पिन नंबर डाल दिया है और डालने के बाद आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है।
ओके पे जैसे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपके पास मैसेज आ जाएगा जिसमें लिखा हुआ है dear customer limit of debit card आपका यहाँ पे अपडेट सक्सेसफुली हो चुका है और आपको सिंपली इस पर ओके कर दे। उसके बाद आप इजी तरीके से ATM से जितना पैसा निकालना है वो आप अपने लिमिट सेट करके निकाल सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके ज़रूर बताएं।